दोस्तों, हिंदी की दुनिया चैनल पर आपका स्वागत है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पे आपको मिलते हैं मनपसंद वीडियोज। इस वीडियो में आप उनके बारे में जानेंगे जो सच में हमारे लिए और हमारे देश के लिए खास थे। वो कल थे, इसलिए आज हम हैं। वो भारत के सच्चे स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने अपने जान की बाजी लगाकर भारत देश को अंग्रेजों से आज़ाद कराया। दोस्तों, हमारे देश की आज़ादी अनगिनत स्वतंत्रता सेनानियों के संघर्ष और बलिदान से मिली है। तो आइए जानते हैं उनमें से कुछ स्वतंत्रता सेनानियों के नाम। शहीद भगत सिंह भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के सबसे प्रभावशाली क्रांतिकारियों में से एक थे। तेईस वर्ष की उम्र में ही वे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के लोकनायक बन गए थे। महात्मा गांधी ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के नेता थे। अहिंसक सविनय अवज्ञा का काम करते हुए गांधी जी ने भारत को स्वतंत्रता और नागरिक अधिकारों के प्रेरित आंदोलनों का नेतृत्व किया। सुभाष चंद्र बोस भारत के स्वतंत्रता संग्राम के अग्रणी नेता थे। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने जापान के सहयोग से आजाद हिंद फौज का गठन किया था। उनके द्वारा दिया गया जय हिंद का नारा भारत का राष्ट्रीय नारा बन गया है। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। चंद्रशेखर आजाद रामप्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में काकोरी कांड किए और भगत सिंह के साथ लाहौर में लाला लाजपत राय की मौत का बदला सैंडर्स की हत्या करके एवं दिल्ली पहुंचकर असेंबली बम कांड को अंजाम दिए। रामप्रसाद बिस्मिल भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की क्रांतिकारी धारा के एक प्रमुख सेनानी थे, जिन्हें तीस वर्ष की आयु में ब्रिटिश सरकार ने फांसी दे दी। वे मैनपुरी षड्यंत्र व काकोरी कांड जैसी कई घटनाओं में शामिल थे तथा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य भी थे। सुखदेव भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के एक प्रमुख क्रांतिकारी थे। उन्हें भगत सिंह और राजगुरु के साथ 23 मार्च 1931 को फांसी पर लटका दिया गया था। शिवराम राजगुरु भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के एक प्रमुख क्रांतिकारी थे। इन्हें भगत सिंह और सुखदेव के साथ 23 मार्च 1931 को फांसी पर लटका दिया गया था। अशफाक उल्ला खान भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के एक प्रमुख क्रांतिकारी थे। उन्होंने काकोरी कांड में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 19 दिसंबर 1927 को उन्हें फैजाबाद जेल में फांसी पर लटकाकर मार दिया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। भारत की आज़ादी के बाद वे प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री बने। बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व कर रहे पटेल को सत्याग्रह की सफलता पर वहां की महिलाओं ने सरदार की उपाधि प्रदान की। आज़ादी के बाद विभिन्न रियासतों में बिखरे भारत के भू राजनीतिक एकीकरण में केंद्रीय भूमिका निभाने के लिए पटेल को भारत का बिस्मार्क और लौह पुरुष भी कहा जाता है। मदन मोहन मालवीय असहयोग आंदोलन के चतुसूत्री कार्यक्रम में शिक्षा संस्थाओं के बहिष्कार का मालवीय जी ने खुद कर विरोध किया, जिसके कारण उनके व्यक्तित्व के प्रभाव से हिंदू विश्वविद्यालय पर उसका अधिक प्रभाव नहीं पड़ा। वे दो बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हुए। बाल गंगाधर तिलक एक स्वतंत्रता संग्राम स्वतंत्रता सेनानी थे। ये भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के पहले लोकप्रिय नेता हुए। ब्रिटिश औपनिवेशिक प्राधिकारी उन्हें भारतीय अशांति के पिता कहते थे। उन्हें लोकमान्य का आदरणीय शीर्षक भी प्राप्त हुआ, जिसका अर्थ है लोगों द्वारा स्वीकृत। इन्हें हिंदू राष्ट्रवाद का पिता भी कहा जाता है। लाल बहादुर शास्त्री 16 साल की उम्र में गांधी के आह्वान पर उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़कर असहयोग आंदोलन में जोर शोर से सहयोग दिया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका निभाए थे। सरोजनी नायडू सरोजनी नायडू ने अपने देश को आज़ादी दिलाने के लिए कड़ा संघर्ष किया। सरोजनी नायडू का अपना अलग ही स्थान है। वह एक विदुषी और बहुआयामी व्यक्तित्व वाली स्वतंत्रता सेनानी थी। रानी लक्ष्मीबाई 19वीं सदी के भारत में उनकी बहादुरी, साहस और ज्ञान और उनके प्रगतिशील विचारों के कारण और उनके बलिदानों के कारण वह भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का प्रतीक बन गई। मंगल पांडे मंगल पांडे भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के अग्रदूत थे। उनके द्वारा भड़काई गई क्रांति की ज्वाला से अंग्रेज शासन बुरी तरह हिल गया था। हालाँकि अंग्रेजों ने इस क्रांति को दबा दिया, पर मंगल पांडे की शहादत ने देश में जो क्रांति के बीज बोए, उसने अंग्रेजी हुकूमत को सौ साल के अंदर ही भारत से उखाड़ फेंका। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वरिष्ठ मुस्लिम नेता थे और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका निभाए थे। मोतीलाल नेहरू भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के एक कार्यकर्ता और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक महत्वपूर्ण नेता थे। असहयोग आंदोलन के दौरान उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया था। लाला लाजपत राय ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध भारत की आज़ादी के आंदोलन में एक महान त्रिगुणिक लाल बाल पाल लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल में से एक थे। खुदीराम बोस खुदीराम बोस एक भारतीय बंगाली क्रांतिकारी थे। वे स्वतंत्रता आंदोलन में सबसे कम उम्र के क्रांतिकारियों में से एक थे। अपनी फांसी के समय वे 18 साल 8 महीने और 8 दिन के थे। जवाहरलाल नेहरू आज़ादी के लिए लड़ने वाले और संघर्ष करने वाले मुख्य महापुरुषों में से एक थे और आज़ाद भारत के पहले प्रधानमंत्री बने। उधम सिंह 13 मार्च 1940 को ब्रिटिश भारत के lieutenant governor sir Michael O'Dwyer को मारने वाले सबसे प्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी थे। इस हत्या को 1919 में अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने के बारे में बताया गया है। उधम सिंह भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी हैं। बिपिन चंद्र पाल एक भारतीय राष्ट्रवादी थे। वह लाल बाल पाल के तिकड़ी में शामिल थे, जिसमें लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल थे। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आपको वीडियो जैसा भी लगा हो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर हमें ज़रूर बताएँ और इस तरह के वीडियो पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने अगले वीडियो में भी मैं आपके लिए लेकर आऊँगी कुछ खास। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।